स्टार्ट करते हैं नई video. Twenty feet into thirty five feet, twenty feet into thirty five feet, seven hundred square feet house plan, two B H K house plan, two B H K house plan है। इसका इस तरफ आ जाएगा ट्वेंटी फीट और इस तरफ थर्टी फाइव फीट इस तरफ आएगा। साथ में car parking including god room यहीं पे प्रोवाइड किया, स्टेयर को आउटसाइड रख दिया। तो इसका जो डिटेल्स है शेयर करते हैं। तो इस तरफ का वॉल आएगा नाइन इंच का आउटसाइड में और इनसाइड में फाइव इंच का वॉल है। और यहीं पे टॉयलेट है। यहीं पे किचन जो है ओपन किचन रखा है। स्पेस मैनेजमेंट के लिए यहीं पे ओपन किचन रखा है। तो डाइनिंग के साथ किचन को अटैच कर दिया है। देखिए सभी इनसाइड का वॉल फाइव इंच का है। ठीक है, यहीं पे वॉल रेडी हो गया। अभी जो इसका जो विंडो पोजीशन है मार्क करते हैं। इस तरफ विंडो, बेडरूम का विंडो, तो वेंटिलेशन है, डाइनिंग हॉल का विंडो है इधर, और यहीं पे लिविंग रूम का विंडो, पूजा रूम का विंडो इस तरफ है। और यहाँ पे बेडरूम का, ये बेडरूम में सिंगल विंडो प्रोवाइड किया।
तो इस तरफ देखिए यहीं पे car parking इस तरफ है, car parking यहीं पे, यहीं पे car parking है, जिसका साइज आपको मिल जाएगा इस तरफ ट्वेल्व फीट बाई इस तरफ एट फीट नाइन इंच। और स्टेयर का आप इस तरफ रहेगा, ऐसा घूम के इस तरफ डाउन रहेंगे रहेगा। थ्री फीट लेंथ है, इस तरफ भी थ्री फीट है। और यहीं पे ये six feet by three feet का लैंडिंग है यहीं पे। और ये जो है स्टेयर रूम का विंडो है। उसके बाद देखिए यहीं पे मेन डोर रहेगा, four feet by seven feet का मेन डोर है। और यहीं पे गॉड रूम, लेफ्ट में गॉड रूम, उसके बाद यहीं पे लिविंग, लिविंग हॉल है और ये डाइनिंग हॉल, इस तरफ बेडरूम और इस तरफ भी बेडरूम है। और ये पे किचन, ये पे किचन है, ओपन किचन। और ये टॉयलेट, ये पे टॉयलेट है। तो ये पे देखिए जो बेडरूम है, ये बेडरूम का size ten feet by ten feet रखा है। और गॉड रूम का size three feet by four feet रखा है। और लिविंग हॉल का एट फीट वन इंच इस तरफ, और ये वॉल से इतना दूर तक भी एट फीट वन इंच है। और ये डाइनिंग हॉल है, डाइनिंग हॉल का इधर से इतना दूर तक, सॉरी इधर से इतना दूर तक मिल जाएगा एट फीट। और ये वॉल से इतना, ये वॉल तक एट फीट एट इंच ऐसा मिलेगा। और ये बेडरूम का इस तरफ टेन फीट और इस तरफ जो है टेन फीट वन इंच।
और किचन देखिए ओपन किचन है तो ज़्यादा बड़ा नहीं है ये। इस तरफ five feet by two feet two inch, five feet two inch और इस तरफ फोर फीट है। और टॉयलेट इस तरफ फोर फीट विद है और लेंथ एट फीट है, एट फीट लेंथ लेंथ है। और देखिए यहीं पे एक बेडरूम इस तरफ है और ये बेडरूम जो है इस तरफ है। ये बेड का पोजीशन है, टॉयलेट इधर है, पार्क car parking है, गॉड रूम है। तो सारी चीज़ यहीं पे अवेलेबल किया है। और स्टेयर को आउटसाइड में रखा है, हर फ्लोर यहीं पे अलग-अलग हो जाएगा, एक फ्लोर के साथ और एक फ्लोर कुछ टच में नहीं रहेगा। तो आप रेंट पर्पस में इसको यूज़ कर सकते हैं। तो चलते हैं, इसका जो कॉलम पोजीशन है, कॉलम पोजीशन इसको मार्क कर देते हैं। तो इसके लिए यहीं पे रेड डॉटेड मार्क कर देता हूँ। यहीं पे, यहीं पे, यहीं पे पॉइंट करना है, इस तरफ, इस तरफ, इस तरफ, उसके बाद आ जाएगा इस तरफ और यहीं पे इस तरफ आएगा, इस तरफ दीजिए, इस तरफ दीजिए, यहीं पे, यहीं पे और यहीं पे पॉइंट कर दीजिए। तो देखिए नंबर ऑफ कॉलम जो रहेगा one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen. तो number of column column fourteen है, column fourteen, size nine inch by nine inch का कॉलम पॉइंट करना है, जिधर जिधर रेड डॉटेड दिया यहीं पे। और इसका जो Construction कॉस्ट है, बिल्डिंग कॉस्ट 8.5 लैक्स खर्च यहीं पे आएगा ग्राउंड फ्लोर में। और यहीं पे डब्लू टू देखिए विंडो जो है इस तरफ बेडरूम का विंडो डब्लू वन है, लिविंग रूम का भी, डाइनिंग डाइनिंग हॉल का भी डब्लू वन है और ये बेडरूम का भी डब्लू वन है। डब्लू वन का जो साइज है five feet by four feet और यहीं पे जो वेंटिलेशन है fourteen inch by fourteen inch ventilation यहीं पे प्रोवाइड करना है। और ये डब्लू थ्री है ढाई feet by five feet height रहेगा इसका और ये ढाई फीट बाई थ्री फीट का गॉट रूम का विंडो बैठाना है। तो यहीं पे देखिए सारी चीज़ यहीं पे डिस्कशन कर दिया। और आउटर वॉल नाइन इंच है और इनसाइड का वॉल जो है पार्टीशन वॉल फाइव इंच सबसे बनाया है। तो ख़त्म करते हैं यहीं पे दोस्तों वीडियो को। Thank you.